सदन निता ने एक मामला उठाया कि मैं जो बील और संकल्प लेकर आया हूँ इसके लिए सदन क्या अधिकृत है या नहीं ये मामला 1948 में येन में पहुचाया गया था कस्मिर का भी लए और इसके बाद की बुद्पुर्वपदान मंतरी इंदिराजी ने जो पाकिस्तान के साथ सिमला करार किया इसका भी जिकर किया और उन्होंने एक तरीके से एक ग्रू की कॉंपिटन्सी पर सवाल उठाया है कि ये ग्रू ए विदेख को चर्चा के लिए हाथ में ले सकता है या नहीं ले सकता है मैं इसका जवाब देना इसलिए चाहता हूँ कि सिर्फ पोलिटिकल चीज नहीं है और देख समझें कि कानूनी है और इसके रिफलकेशन आने वाले दिनों में समवेधानिक रूप से कानूनी रूप से भी पढ़ सकते हैं इसलिए मैं इसको बहुत सपष्ट करना चाहता सबसे पहले मैं सपष्ट करना चाहता हूँ कि जम्मू और कस्मीर भारत का अंग है अभीन अंग है इसके बारे में कोई कानूनी या समवेधानिक विवाज नहीं है इसकी सपष्टा अध्यक्स मोद है भारत के समविदान और जम्मू कस्मीर का जो समविदान बना था उस वक ये दोनों समविदान में बहुत क्लैरिटी के स्ट्राइब की है जम्मू कस्मीर ने भी इसको स्विकार किया है कि वो भारत का अभीन अंग है जम्मु कस्मीर बारत के सम्विधान में अनुचे 3701C में the provision of article 1 and of this article shall apply in relation to that state मतलब जम्मु कस्मीर को article 1 के सारे provision apply करते हैं अनुचे 1 में क्या है इंडिया that is भारत shall be a union of state भारत एक सभी राज्यो का संग है और इसके अंदर भारत की सिमाओ की व्याख्या करते हुए राज्यो का लिस्ट दिया है उसमें पंगरवे नंबर पर जम्मु एन कस्मीर state इसका उलेख है इससे प्रस्ताफित होता है कि ये जम्मु और कस्मीर भारत का अभिन अंग है और इसके लिए कानून बनाने के लिए ये संसत हमारी सबसे बड़ी पंचायत पूनत है कॉम्पिक्वन तभापती महोद है जम्मु कस्मीर के संभीदान में भी इसकी स्पष्टता है इसलिए जहां तक जम्मु कस्मीर का सवाल है हमें कोई भी कानून बनाने के लिए या कोई भी संकल्व लेकर आने के लिए कोई नहीं रोक सकता इस देव की संसत को संभून अधिकार है और ये अधिकार के तहर कैबिनेट की अनुसंसा पर राश्ट्रमपती महोदय की मंजूरी से एक काम का दोनों चीजे में लेकर यहां पर उपस्तित हुआ हूँ